नमस्कार दोस्तों, मैं बेरोज़गार आज अपनी kahani आप सभी को बताऊंगा। कृपया हम बेरोज़गारों के लिए थोड़ा सा समय निकाल कर ये वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, कई सालों के अंतराल के बाद सरकारी नौकरी के फॉर्म भरे जाते हैं और हम बेरोज़गार किसी भी तरह से व्यवस्था करके हज़ार रुपये से दो हज़ार, तीन हज़ार तक के खर्चे पर फॉर्म भरते हैं और किसी तरह से व्यवस्था करके ये फॉर्म भरते हैं हम लोग और खुश हो जाते हैं कि मेरा फॉर्म सफलतापूर्वक भर गया है और फिर उस परीक्षा की तैयारी के लिए किसी भी तरह से व्यवस्था करते हैं और बुक खरीदते हैं हम लोग और परीक्षा नज़दीक आते ही परीक्षा देने के लिए शहर जाने की तैयारी करने लगते हैं। तो इस तरह से हमारा शहर जाने तक का जो सफ़र होता है और उसके बाद हमारे साथ किस तरह से क्या-क्या होता है वो सबको जानने और आगे चलते हैं दोस्तों। लेकिन तब बहुत दुख होता है जब एडमिट कार्ड में नज़दीक के शहर में सेंटर डालने के बाद भी किसी अन्य शहर में परीक्षा सेंटर दिया जाता है और फिर हम बेरोज़गारों के साथ धोखा प्रारंभ होता है। दोस्तों, हमारा सफ़र यहीं पर समाप्त नहीं होता, हमारे सफ़र बहुत लंबा होता है। हमको किस तरह परेशानियों का सामना करना पड़ता है उन सबको जानने के लिए वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। किसी भी तरह उस शहर में जाने की व्यवस्था करते हैं, कभी व्यवस्था नहीं होने के कारण परीक्षा देना संभव नहीं हो पाता। मेरा दर्द यहीं ख़त्म नहीं होता जब जान पहचान पड़ोस के लोग बोलते हैं परीक्षा देने क्यों नहीं गए, तो बड़ा दुख होता है और उन्हें कौन बताए कि हम बेरोज़गारों को शहर में किस तरह से लूटा जाता है। जब परीक्षा देने शहर किसी भी तरह व्यवस्था करके पहुंचते हैं तो वहां पर ऑटो रिक्शा वाले परीक्षा केंद्र तक पहुंचाने के लिए 500 से हज़ार रुपये तक और इससे ज़्यादा भी हमको चार्ज करते हैं और हमसे हमको मजबूरन उस पैसे को या उतने पैसे देने पड़ते हैं, जबकि उतनी ही दूरी परीक्षा के पश्चात वापसी में पचास रुपये से सौ रुपये में वही ऑटो वाले राज़ी हो जाते हैं हमको छोड़ने के लिए। तो इस तरह से हमारा ऑटो रिक्शा वाले भी वहाँ पर लूटने लगते हैं। तो इस तरह से हम आगे चलते हैं। हमारी मेरी जो berojgari की समस्या है उसको मैं आपको अवगत कराऊंगा दोस्तों, तो वीडियो में बने रहिएगा। शहर में तो शहर में अलग से चोरी की शंका भी बनी रहती है, हमें वहाँ कहाँ पर रुकना है और कौन से यातायात के साधन से हमको आना जाना करना है, बस हो या ट्रेन हो, किसी भी तरह से हम सफ़र करते हैं, लेकिन वहाँ भी कई तरह से हमारे साथ वारदात हो जाते हैं। तो रुकने का अलग हमको तनाव बना रहता है शहर में। इस प्रकार परीक्षा कई समस्याओं के साथ संपन्न होता है और सबसे बड़ी विडंबना तो तब होती है जब मेरे नंबर अन्य से कम आते हैं, क्योंकि मेरा परीक्षा तिथि के प्रश्न अन्य तिथि के प्रश्नों से भिन्न होते हैं और मुझे तब बहुत दुख होता है जब अन्य तिथि की प्रश्नों को मैं हंड्रेड परसेंट उत्तर दे सकता था, जबकि मुझे जो प्रश्न पूछे गए वे अमुक विषय से परे थे। तो इस तरह से मेरी जो परीक्षा है वो भी मेरे साथ धोखा दी जाती है। तो मेरी योग्यता को कैसे परखा जा सकता है? यदि महीने भर परीक्षा होगा तो एक ही तिथि में परीक्षा संपन्न होती तो सभी की योग्यता का पता चलता दोस्तों, लेकिन अलग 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 डेट पर जो परीक्षा होता है तो अलग अलग तरह के प्रश्न आते हैं। किसी दिन सरल सब प्रश्न आते हैं तो किसी दिन कठिन होता है। तो मैं बेरोज़गार उसको भी किसी भी तरह से एडजस्ट कर लेता हूँ और मैं आगे वीडियो में आपको बताता हूँ कि क्या कैसे और भी हम बेरोज़गारों के साथ होता है। तो दोस्तों मैं यहाँ मैं बेरोज़गार, चलो इसको भी स्वीकार करके मन को शांत कर लिया, लेकिन मेरे साथ इस दरमियान क्या क्या हुआ और अंत में पता चलता है paper leak था, स्क्रीनशॉट शेयर किया जा रहा है। मैं किस तरह किस पर भरोसा करूं, मेरा कौन सुनेगा, मेरे साथ हुए अनचाहे धोखा का जिम्मेदार कौन है। इन्हीं शब्दों ने मुझे परेशान कर रखा है। मैं बेरोज़गार बेरोज़गार ही रह गया। आर्थिक व्यय मैंने जो किया उन सब का जिम्मेदार कौन होगा, उसकी भरपाई कौन करेगा, क्योंकि मैं तो बेरोज़गार ठहरा। तो यही मेरे शब्दांश थे, यही मेरे दुख था। तो आप सभी इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हम बेरोज़गारों के लिए कुछ अच्छा हो जाए ऐसी मनोकामना करिएगा। जय हिंद, जय भारत।